हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आपकी बोर्ड एग्जाम की तैयारी भी बेहतर तरीके से चल रही होगी। तो जैसा कि हम बात कर ले, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो आप देख सकते हैं हमारा आज का जो टॉपिक होने वाला है वो है खंड खा। खंड का तो सबको ही पढ़ लेता है, क्योंकि खंड का में नॉर्मल वही चीज़ें आती हैं, गद्यांश, पद्यांश, जीवन परिचय और हमारी जो कहानियाँ हैं इन्हीं पे बेस्ड हमारा खंड का होता है। लेकिन खंड खा, खंड खा में क्या होता है, सटीक नंबर मिलते हैं, ठीक है। सटीक आप 50 में 50 नंबर इसमें से ले जा सकते हैं, ठीक है। तो हम आज के इस वीडियो में पूरे खंड खा को आज एक ही वीडियो में क्लियर करेंगे, ठीक है। तो बिना आपका टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं हमारे खंड खा के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। तो सबसे पहले खंड खा के क्वेश्चन पढ़िए, जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आठवें का का, पहले इसको पढ़िए। दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, संस्कृत से कितना कोर्स आता है और क्या-क्या पूछा जाता है सब कुछ बताएंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं आप संस्कृत के संपूर्ण गद्यांश व श्लोक हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो गद्यांश के लिए आपको कौन सा चैप्टर पढ़ना है, संस्कृत भाषा महत्वम, ठीक है। संस्कृत भाषा महत्वम गद्यांश में पढ़ना है और महामना मालवी, ठीक है। संस्कृत भाषा महत्वम और महामना मालवी ये आपको पढ़ना है। और गद्यांश जो होता है वो आपका 2 नंबर का संदर्भ होता है, 5 नंबर आपके अनुवाद के मिलते हैं, देख सकते हैं आप, ठीक है। 7 नंबर का आता है गद्यांश और पद्यांश भी आपका 7 ही नंबर का आता है, ठीक है। अगर श्लोक की बात करें तो श्लोक में 2 चैप्टर पूछे जाते हैं, पहला है सुभाषित रत्नानि, दूसरा है जातक कथा, ठीक है। आप अगर संस्कृत में इन 4 चैप्टर को तैयार कर लेते हैं, ये चारों चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं, तो आप 14 नंबर आसानी से ले जा पाएंगे संस्कृत में, ठीक है। तो चलिए एक एक का क्या करें, हम आपको गद्यांश और पद्यांश सॉल्व करना सिखाते हैं। तो गद्यांश पढ़िए। गद्यांश हमारा पहला है, महामना विद्वान वक्ता धार्मिक नेता पटु पत्रकाराशीत परमस सर्वोच्च गुण जनशैवैवासीत यत कुत्रापि अयं जनानां दुखितां पीड़ामापश्य तत्रैव सा शीघ्रमेव उपस्थिता सर्वविधं साहाय्यमस्य अकरोत् प्राणिसेव अस्य स्वभाव एवं आसीत्, ठीक है, एवासीत। तो पहले तो ये समझिए पहचानेंगे कैसे आप संस्कृत में चैप्टर्स को पहचानेंगे, ठीक है। तो पहले ही आपका दे दिया गया है महामना, ठीक। महामना यानी चैप्टर का नाम क्या है, महामना मालवी, चैप्टर का नाम पता चल गया। तो क्या करना है आपको, संदर्भ कैसे लिखेंगे, ठीक। संदर्भ आपको लिखना है प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के महामना मालवी नामक पाठ से लिया गया है। इस टाइप से आपको संदर्भ लिखना है। अब अनुवाद कैसे करेंगे तो अनुवाद भी समझ लीजिए। महामना विद्वान वक्ता धार्मिक नेता पटु पत्रकार आश्रित, हमारे जो महामना मालवीय जी हैं वो एक विद्वान वक्ता, धार्मिक नेता और कुशल पत्रकार थे। विद्वान वक्ता यानी भाषण करता। भाई जब नेता थे तो नेता लोग क्या करते हैं, भाषण देते हैं, ठीक है। तो हमारे महामना मालवीय जी एक विद्वान भाषणकर्ता, धार्मिक नेता और कुशल पत्रकार थे। परम परमस्य सर्वोच्च गुण जनसेवैव आसीत्, परंतु इनका जो सर्वोच्च गुण था वो जनसेवा करना था। इनका सर्वोच्च गुण जनसेवा करना था। यत कुत्रापि अयम जनानां दुखितां पीड़ामपश्यत् तत्रैव सा शीघ्रमेव उपस्थित सर्वविधं सहायमस्य अकरोत्। ये जो हमारे महामना मालवीय जी है, ये जहाँ भी जनानाम यानी जो दुखित लोग हैं, जनानाम दुखिताम, जितने भी दुखित लोग हैं इनके क्षेत्र में, जहाँ जहाँ भी इन्हें पता चलता था कि दुखी लोग हैं, पीड़ित लोग हैं, तो वो क्या करते थे, वहाँ पे शीघ्र उपस्थित हो जाते थे और उनकी सब प्रकार से क्या करते थे, सहायता करते थे, ठीक है। प्राणी सेव अस्य स्वभाव एवासीत, प्राणियों की सेवा करना, प्राणी या लोगों की सेवा करना इनका धर्म था, ये अपना स्वभाव, इनका स्वभाव था। प्राणियों की सेवा करना इनका स्वभाव था, ठीक। अब अथवा में भी एक पूछा जाता है तो इसको पढ़िए। हंसराज तदैव परिश्रमद आत्मना भागिनोपाप हंस पोतकाय दुहित रक्षमत मयूरो हंस पोतिकाय प्राप्य लज्जिता तस्मात् स्थानात् पलायिता हंसराजोपि हष्टमानसा स्वगच्छम अगच्छत, ठीक है। तो इसको कैसे पहचानेंगे, तो यहाँ पे हंसराज की बात की जा रही है और मयूर की बात की जा रही है, ठीक है। तो ये हमारे जातक कथा पाठ के मयूर जातकम से लिया गया है। किससे लिया गया है, ये हमारे जातक कथा पाठ के मयूर जातकम से उद्ग्रत है। तो इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत सं-, प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के मयूर जातकम नामक जातक कथा के मयूर जातकम नामक शीर्षक से उद्घृत है, ठीक है। अर्थ समझ लीजिए। हंसराज तदैव परिश्रमद आत्मना भागिनो पाप हंसपोतकाय दुहित रक्षमत। हंसराज ने उस सभा में उपस्थित, जो सभा उसने बुलाई थी अपनी पुत्री के विवाह के लिए, तो उसमें किसका चयन किया गया था, मोर का चयन। उसने सोचा था कि मोर इतना सुंदर है, इसके साथ मैं अपनी पुत्री का विवाह कराऊंगा, लेकिन मोर खुशी के मारे उस सभा के बीच में नृत्य हो रहा था तो वो भी नाचने लगा। तो उसने अपने सारे पंख उठा के जब वो नाचने लगा तो वो नग्न स्वरूप में आ गया, तो सब लोग लज्जित हो गए उसको देख के। तो हंसराज ने क्या किया, तभी उस सभा में उपस्थित अपनों भगिनों पाप अपने भांजे हंस कुमार को अपनी पुत्री दे दी, ठीक है। हंसराज ने अप उस सभा में उपस्थित अपने भांजे हंस कुमार को अपनी पुत्री सौंप दी या उसके साथ विवाह करवा दिया, ठीक है। मयूरो हंस पोतिकाय प्राप्त लज्जिता, मयूर जब मोर, जो मोर है वो हंस पोतिका यानी हंसराज की पुत्री को ना पाकर लज्जित होकर वहां से चला गया। तस्मात् स्थानात् पलायिता हंसराजोपि हष्टमानसा स्वगच्छम अगच्छत, ठीक है। और तभी हंसराज और वहां पे सभा में उपस्थित सभी लोग खुशी खुशी अपने घर चले गए, ठीक है। तो इस प्रकार से हम संदर्भ करते हैं और हिंदी में अनुवाद करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन किस टाइप से पूछा जाता है वो पढ़िए।
तो श्लोक पढ़ लीजिए, नमे रोचते भद्रम व उलुकश्यामि वेचनम अक्रुध्यश मुख्य पश्य कथम क्रुद्धो भविष्यति। ठीक है, तो भाई यहाँ पे कैसे पहचानेंगे, श्लोक की बात आ गई, ये भी सात नंबर का पूछा जाता है, दो नंबर संदर्भ के और पाँच नंबर अनुवाद के ले लेता है। ठीक है, तो पहले समझिए, अभी यहाँ पे जातक कथा के मयूर की बात हो गई, अब यहाँ पे उलूक की बात यानी उल्लू की बात, तो ये भी जातक कथा के उलूक जातकम शीर्षक से है। ठीक है, तो इस टाइप से आपको क्या करना है, पाठ का नाम कैसे लिखेंगे, प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत दिग्दर्शिका के जातक कथा के उलूक जातकम नामक शीर्षक से उद्घृत है। ये संदर्भ हो गया। अब इस श्लोक का अनुवाद कैसे करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे बात की जा रही है पक्षियों ने क्या किया है, सभा बुलाया है राजा बनाने के लिए। तो सभी पक्षियों का सुझाव था कि क्यों ना इस उल्लू को राजा बनाया जाए, क्योंकि भाई ये रात में भी रक्षा कर लेगा। तभी उसमें से एक पक्षी कहता है कि मुझे तुम लोगों का इस उल्लू को राजा बनाया जाना ठीक नहीं लगता। न मे रोचते भद्रम व उलूकश्यामि वेचनम, मुझे तुम लोगों का इस उल्लू को राजा बनाया जाना ठीक नहीं लगता। अब क्यों नहीं ठीक लगता? अक्रुध्यस्य मुख्य पश्य कथम क्रुद्धो भविष्यत, जब बिना क्रोध के, अक्रुध्यस्य जब इसका मुख बिना क्रोध के है, ऐसा ही ऐसा चिढ़ा चिढ़ा सा बना है, तो जब इसको क्रोध आता होगा तो इसका मुख कैसा विकृत हो जाता होगा, यानी देखने लायक भी नहीं होता होगा। तो क्या करना है, इसका अर्थ आपने समझ लिया, अपने शब्दों में आप इसका हिंदी में अनुवाद कर लेना। हमने हिंदी में संदर्भ हो चाहे आपका श्लोक हो चाहे गद्यांश हो, एक एक श्लोक और गद्यांश जो कि इंपॉर्टेंट है सारे कराए हुए हैं। ठीक है, तो अगला पढ़िए अथवा वाला, परोक्षे कार्य हंतारम प्रत्यक्षे प्रियवादिनम व्रजहते दशा मित्र विषकुंभ पयो मुखम, ये मुजम नहीं मुखम है। ठीक है, तो ये हमारा सुभाषित रत्नानी का है। किसका है? सुभाषित रत्नानी का। इसका भी अर्थ समझ लीजिए, परोक्षे कार्य हंतारम यानी परोक्षे यानी पीठ पीछे, पीठ पीछे आपके बने बनाए काम को खराब करने, यहाँ पे बात मित्र की हो रही, पीठ पीछे बने बनाए काम, आपके बने बनाए काम को खराब करने वाले मित्र को, और प्रत्यक्ष प्रियवादिनम, और आपके सामने मीठा बने रहने वाले मित्र, ऐसा मित्र जो आपके सामने तो मीठा बना रहे और पीठ पीछे आपके बने बनाए काम को खराब कर दे, तो ऐसे मित्र को उसी प्रकार त्याग देना चाहिए जिस प्रकार व्रज व्रजते दशा मित्र विष कुंभ पयो, इस प्रकार विष से भरा कोई घड़ा हो और उसके ऊपर हम दूध लगा दें और हमें पता है कि वो विष से भरा हुआ है, तो हम उस घड़े को क्या करते हैं, त्याग देते हैं। उसी प्रकार आपके पीठ पीछे आपके बने बनाए काम को खराब करने वाले तथा सामने प्रिय बने वाले रहने वाले मित्र को उसी प्रकार हमें त्याग देना चाहिए। तो क्या करना है आपको, इसका अर्थ समझ में आ गया, आपको आपको अपनी बोर्ड की कॉपी में संदर्भ और हिंदी में अनुवाद कर लेना है। तो अब बात आती व्याकरण के महत्वपूर्ण टॉपिक की, ठीक है। तो व्याकरण में आपको क्या-क्या पढ़ना है, व्याकरण में आपको लोकोक्तियां एवं मुहावरे पढ़ना है, अपठित गद्यांश पढ़ना है जो कि पाँच पाँच नंबर के दिए होते हैं, ठीक है। तो अपठित गद्यांश से संबंधित पाँच प्रश्न पढ़ने होते हैं, दो दो प्रश्न, दो दो नंबर के, के ये वाले प्रश्न भी होते हैं। और क्या पढ़ना है, शब्दों में सूक्ष्म अंतर पढ़ना है, अनेकार्थी शब्द पढ़ना है, वाक्य में त्रुटि मार्जन पढ़ना है, व्याकरण में काव्य सौंदर्य के तत्व पढ़ने हैं जिनसे छह नंबर का पूछा जाता है, चाहे वो आपका रस हो, छंद हो, अलंकार हो। रस में आपका करुण रस मोस्ट इंपॉर्टेंट है और श्रृंगार रस भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हास्य रस भी आता है, वीर रस भी आता है। छंद में दोहा और चौपाई, अलंकार, यमक एवं उपमा, ठीक है। तो आपको हम आज के इस वीडियो में पूरा ग्रामर पोर्शन खत्म कराएंगे, ठीक है। एक वीडियो और आपके लिए फुल सॉल्यूशन वीडियो बनेगा, ठीक है। तो चलिए हमारा अगला क्वेश्चन पढ़िए। क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित मुहावरों में से किसी एक का अर्थ लिखकर अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए, ठीक है। तो मुहावरा पढ़िए, तलवार की धार पर चलना। तलवार की धार पर चलना, तलवार की धार पे तो कोई नहीं चल सकता, चलेगा तो उसके पैर ही नहीं कट जाएंगे, मृत्यु के समीप हो जाएगा वो। तो यानी मुसीबत मोल ले लेना, तलवार की धार पे चलना यानी मुसीबत मोल ले लेना। अगला है टका सा जवाब देना। टका सा जवाब देना यानी सीधे मना कर देना, टका सा जवाब देना या फिर मुंह पे सीधे ही मना कर देना। अगला है दाल में काला होना। दाल में काला होना यानी काम का खराब होना, किसी काम का खराब होने को हम क्या कहते हैं, दाल में काला होना। टका सा जवाब देना यानी सीधे मुंह पे मना कर देना, और तलवार की धार पे चलना यानी मुसीबत मोल ले लेना। और भी काफ़ी सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट लोकोक्तियाँ और मुहावरे बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो पढ़िए। अपना उल्लू सीधा करना, अपना उल्लू सीधा करना यानी अपना स्वार्थ सिद्ध करना, अपना काम बना लेना, अपना स्वार्थ सिद्ध कर लेना, ठीक है। इसको क्या कहते हैं हम, अपना उल्लू सीधा करना को कहते हैं अपना स्वार्थ सिद्ध कर लेना। अगला है अपने पैरों पर खड़े होना। अपने पैरों पे खड़े होना यानी कि स्वावलंबी बनना, बिना माता पिता से एक भी पैसे लिए हुए अपने पैरों पे खड़े होने को हम क्या कहते हैं, स्वावलंबी बनना कहते हैं, या कहते हैं अपने पैरों पे खड़े होना, ठीक है। अगला पढ़िए, अंधे की लकड़ी होना। अंधे की लकड़ी होना, भाई अंधा आदमी है तो उसके लिए कोई अगर सहारा बन जाएगा तो वो क्या हो जाएगी, अंधे की लकड़ी हो जाएगी, क्योंकि अंधे पुरुष को तो दिखता ही नहीं है। तो अंधे की लकड़ी होना यानी एकमात्र सहारा होना, ठीक, वो क्या है, अंधे की लकड़ी। अब श्रवण कुमार थे, अब वो क्या थे, अपने माता पिता के लिए अंधे की लकड़ी थे, ठीक है, क्योंकि वही उनका सहारा थे। अगला पढ़िए, ईद का चांद होना। ईद का चांद होना यानी बहुत दिनों के बाद दिखाई देना, क्योंकि ईद का चांद होता है वो जल्दी से नहीं दिखाई देता, जब चांद देखते हैं लोग तभी ईद मनाते हैं, ठीक है। तो ईद का चांद होना यानी बहुत दिनों बाद दिखाई देना। अगला पढ़िए, ऊँट के मुंह में जीरा। ऊँट के मुंह में जीरा, ऊँट कितना बड़ा प्राणी सोचिए, और उसके मुंह में हम अगर जीरा डाल दें तो क्या होगा, बहुत ही कम होगा भाई, इतना बड़ा प्राणी उसको बहुत सारी चीज़ों की आवश्यकता है, तो जीरा बहुत थोड़ा है। तो ऊँट के मुंह में जीरा यानी बहुत ही थोड़ी सी चीज़ का होना, बहुत ही थोड़ी सी चीज़ का होना को हम क्या कहते हैं, ऊँट के मुंह में जीरा कहते हैं। अगला पढ़िए, गागर में सागर भरना। गागर में सागर भरना यानी थोड़े में बहुत कहना।
काम थोड़ा किया लेकिन उसको बढ़ा चढ़ाकर कह दिया। काम थोड़ा किया भाई, भरी एक मटकी और कह दिया हमने पूरा सागर भर दिया। तो ये बात क्या है? छोटी सी बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना, गागर में सागर भरना यानी थोड़े में बहुत कुछ कहना। अगला पढ़िए, घी के दिए जलाना। घी के दिए जलाना यानी बहुत ही प्रसन्नता मनाना, बहुत ही प्रसन्न होना यानी बहुत ही प्रसन्नता मनाना। हम घी के दिए कब जलाते हैं? दिवाली में। दिवाली हम क्यों मनाते हैं? प्रसन्नता के लिए, खुशी के लिए, ठीक है। तो घी के दिए जलाना यानी बहुत ही प्रसन्न होना। अगला पढ़िए, घोड़े बेचकर सोना। अब घोड़े बेचकर सोना यानी बहुत ही गहरी नींद में सोना, ठीक है। घोड़े बेचकर सोना, आदमी को उठाया जाए इस पर भी वो ना उठे यानी बहुत ही गहरी नींद में वो सो रहा हो। घोड़े बेचकर सोना यानी गहरी नींद में सोना। अगला है हमारा, अगला पढ़िए, पगड़ी उछालना। पगड़ी उछालने को हम क्या कहते हैं? अपमान करना, ठीक। पगड़ी उछालना यानी कि अपमान करना, ठीक। अगला पढ़िए, आधा तीतर आधा बटेर। आधा तीतर आधा बटेर यानी बेमेल मिश्रण, ठीक है। हम क्या करें, हम अगर दाल में दूध डाल दें तो वो क्या होगा? बेमेल मिश्रण है कि नहीं है, ठीक। तो ये क्या है? आधा तीतर आधा बटेर। आगे पढ़िए, ऊंची दुकान फीके पकवान। ऊंची दुकान फीके पकवान मतलब केवल बाहरी दिखावा, बाहर से कांच लगा है, टाइल्स पत्थर लगा है, उसमें क्या रखी है, मिठाई रखी है, लेकिन वो दो कौड़ी की है, खाने लायक भी नहीं है, ठीक है। तो क्या उसे हम क्या कहेंगे? ऊंची दुकान फीके पकवान यानी बाहरी दिखावा कहेंगे, ठीक। अगला पढ़िए, हवा से बातें करना। हवा से बातें करना यानी बहुत ही तेज वेग से चलना, बहुत ही तेज वेग से चलने को हम क्या कहेंगे? हवा से बातें करना। अगला पढ़िए, मुंह फुलाना। मुंह फुला लेना यानी गुस्से में होना। मुंह फुलाने का मतलब होता है गुस्से में होना। तो ये क्या हो गई हमारी सारी मोस्ट इंपॉर्टेंट लोकोक्ति एवं मुहावरे। इतना अगर आप पढ़ लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम आपका होगा, ठीक है। बोर्ड एग्जाम में मुहावरे और लोकोक्ति की टेंशन आपकी बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी। तो अगला टॉपिक बोर्ड एग्जाम में कैसे आता है उसको हम जान लेते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस में क्या रखा जाता है? अपठित गद्यांश पे आधारित प्रश्नों के उत्तर हमें देने हैं। ये जो अपठित गद्यांश है ये आपकी किताब से नहीं आता है, बाहर से दे दिया जाता है और इस गद्यांश से छांट के आपको इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं। ये जो तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं इन क्वेश्चन को आपको इसी गद्यांश से छांट के लिखना है, ठीक है। और इसके अथवा में भी एक अपठित गद्यांश रखा जाता है, देख सकते हैं आप, अथवा में भी एक अपठित गद्यांश रखा जाता है जिनके तीन क्वेश्चन आपको इसी गद्यांश की हेल्प से सॉल्व करने होते हैं। पांच नंबर का ये आपका बोर्ड एग्जाम में आता है। कितने नंबर का आता है? पांच नंबर का आता है। पांच पांच ये दोनों पाँच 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 के रहते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे आप उस गद्यांश को सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा पढ़िए, प्रश्नोत्तर संख्या ग्यारह। ग्यारह में क्या है? शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके हमें लिखना है। एक नंबर का आता है, ठीक है। तो शब्द युग्मों को चयन हम कैसे करेंगे? तो पढ़िए वसन और व्यसन। तो वसन और व्यसन का अर्थ क्या हो जाएगा? विवश या व्याकुल, कवच या भोजन, या फिर वस्त्र और आदत, विस्तार या अवधि। तो सबसे पहले तो आप ये समझिए, वसन, वसन मीन्स होता है वस्त्र पहनना, वस्त्र, वसन मीन्स क्या हो गया? वस्त्र और व्यसन मीन्स क्या हो गया? आदत, ठीक है। तो वस्त्र और आदत किसमें है? सी नंबर में है, इसलिए हमारा सी नंबर सही हो जाएगा। एक और शब्द युग्म रखा गया है अंबुज और अंबुद। अंबुद यानी कि अंबुज किसका है? अंबुज है आपका आ, कमल का। कमल, नीरज, पंकज, तो इसमें क्या आता है? जा आता है। तो अंबुज किसका है? कमल का हो गया। और अंबुद, अंबुद यानी बादल, बादल अंबुद का है, ठीक है। तो चलिए विकल्प देखते हैं कि किस विकल्प में रखा गया है। तो विकल्प पढ़िए, बादल और समुद्र, जल और कमल, कमल और बादल, समुद्र और कमल, ठीक है। तो था क्या? अंबुज था, था ना, अंबुज था। और क्या था? अंबुज था, अंबुद था, ठीक। तो अंबुज मीन्स हमने आपको कमल बताया और अंबुद मीन्स क्या बताया? बादल, इसलिए विकल्प सी हमारा सही हो जाएगा। और भी काफ़ी सारे शब्द युग्म है जो कि बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो तो देख सकते हैं आप, जो शब्द युग्म में बोर्ड एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं वो है आपका अविराम और अभिराम। अविराम यानी विराम ना करना, किसी काम को करते ही रहना, विराम ना लेना, तो क्या हो गया? लगातार हो गया। और अभिराम, अभिराम का मन, मतलब होता है सुंदर। अविराम में होता है बिना रुके, बिना रुके, बिना विराम लिए, और अभिराम का मतलब होता है सुंदर, ठीक है। तो देख सकते हैं आप, लगातार है इसमें लेकिन सुंदर नहीं है, अनवरत है लेकिन आकर्षक है, बिना रुके और सुंदर। तो ये क्या है? बिना रोक, अविराम मतलब बिना रुके और अभिराम मतलब सुंदर, तो ये वाला हमारा सही हो जाएगा, बिना रुके और सुंदर। अगला पढ़िए, पुरुष और परुष। पुरुष यानी कि क्या होता है? पुरुष यानी आदमी, नर हो गया, और परुष मीन्स क्या हो गया? परुष मीन्स होता है फरसा। परुष मीन्स क्या होता है? परुष एक हथियार है, परुष मीन्स होता है फरसा। तो पुरुष मीन्स तो आदमी आपको पता चल गया, स्त्री मीन्स औरत होती है, पुरुष मीन्स आदमी है, किसमें है आदमी? नर और नारी, पुरुष और पैसा। तो परुष मीन्स तो भैया हथियार है ना, तो ये तो होगा नहीं। आदमी और फरसा, तो ये भी आदमी और फरसा। परुष मीन्स होता है कठोर, परुष मीन्स क्या होता है? पुरुष मीन्स आदमी होता है, परुष मीन्स होता है कठोर, ठीक है। तो पहला पढ़िए नर और नारी, ये भी नहीं होगा। पुरुष और पैसा, ये भी नहीं होगा। आदमी और फरसा, ये भी नहीं होगा। आदमी और कठोर, तो पुरुष मीन्स कठोर होता है, तो आदमी और कठोर ये वाला हमारा सही हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन पढ़िए, अनल और अनिल। अनल और अनिल, ठीक है। तो अनल मीन्स क्या होता है? अनल मीन्स होता है अग्नि, अनल मीन्स होता है अग्नि और अनिल मीन्स होती हवा, हवा या वायु। तो पृथ्वी और आकाश दिया है, जल और वायु दी है, अग्नि और वायु दी है, पानी और आग दी है। तो अनल और अनिल का अर्थ हो जाएगा अग्नि और वायु। क्या हो जाएगा? अग्नि और वायु। विकल्प दूसरा हमारा सही हो जाएगा। तो ये शब्द युग्म बोर्ड एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो आप इनको अच्छी तरह से तैयार कर लेना। और भी शब्द युग्म आप पढ़ सकते हैं, अंबुज और अंबुद। अंबुज और अंबुद मीन्स क्या होता है? अंबुज मीन्स होता है कमल और अंबुद मीन्स होता है बादल, ठीक है। अंबुज मीन्स कमल और अंबुद मीन्स होता है बादल, ठीक है। अगला पूछा जाता है द्रव और द्रव्य। द्रव मीन्स होता है तरल पदार्थ और द्रव्य मीन्स क्या होता है? धन होता है। द्रव मीन्स तरल पदार्थ और द्रव्य मीन्स क्या होता है? धन होता है, ठीक है। अगला पढ़िए, अनल और अनिल, अनल और अनिल, अनल और अनिल मीन्स क्या होता है? अनल मीन्स अग्नि होती है और अनिल मीन्स क्या होती है? वायु। अनल मीन्स अग्नि और अनिल मीन्स क्या होती है? वायु। ग्रह और ग्रह, ये वाला जो नीचे वाला ग्रह है इसको हम क्या बोलते हैं? घर बोलते हैं। और ये वाला जो ग्रह है इसको क्या बोलते हैं? नक्षत्र, ठीक। ये वाले ग्रह को हम घर बोलते हैं और ये वाले ग्रह को नक्षत्र बोलते हैं। दोनों को बहुत ही अच्छी तरह से पढ़ लेना, ये डिफरेंस जल्दी समझ में नहीं आता। अगला पढ़िए भू, भवन और भुवन। भवन और भुवन, भवन मीन्स क्या होता है? घर होता है। भुवन मीन्स संसार होता है। भवन मीन्स घर और भुवन मीन्स क्या होता है? संसार होता है। अगला पढ़िए सुत और सूत। सुत और सूत, सुत मीन्स होता है पुत्र और सूत किसको कहा जाता है? सारथी को। सूत एक धागा भी होता है, ठीक है, सूत एक धागा भी होता है, सुत पुत्र को कहा जाता है और सूत सारथी को भी कहा जाता है, ठीक है। अगला पढ़िए आभरण और आमरण। आभरण यानी आभूषण और आमरण यानी मृत्यु पर्यंत। आभरण मीन्स आभूषण और आमरण मीन्स क्या होता है? मृत्यु पर्यंत, मृत्यु के बाद। अगला पढ़िए प्रणय और परिणय। प्रणय और परिणय, प्रणय मीन्स प्रेम होता है, परिणय मीन्स विवाह होता है। प्रणय मीन्स प्रेम और परिणय मीन्स क्या होता है? विवाह होता है। अगला पढ़िए सर और शर। सर और सर, सर मीन्स बाण होता है, सर मीन्स तालाब होता है। सर मीन्स बाण और शर मीन्स क्या होता है? तालाब होता है। तो ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट शब्द युग में थे, आप इनको अच्छी तरह से तैयार कर लेना, बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला पढ़िए निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए। किसी भी एक शब्द के हमें क्या करना है? दो अर्थ लिखना है। तो पहला क्या है हमारा? अंबर है। अंबर मीन्स अंबर यानी आकाश है ना। अंबर मीन्स क्या होता है? आकाश होता है और अंबर मीन्स वस्त्र भी होता है। अगला पढ़िए पट। पट यानी द्वार, दरवाजा, इसको हम क्या बोलते हैं? पट बोलते हैं, ठीक है। अगला पढ़िए, अगला हमारा है विधि। विधि मीन्स क्या होता है? किसी चीज़ की रेसिपी बना लेना, जैसे खाने की विधि होती है तो वो क्या हो गई? हमारी विधि हो गई। और क्या होता है? विधि मीन्स विधाता होता है, भाग्य निर्माता होता है, ठीक। अगला पढ़िए नाग। नाग मीन्स क्या होता है? नाग का अर्थ क्या होता है? सांप होता है और नाग हाथी को भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो गए? सारे शब्द के दो दो अर्थ हो गए, ठीक है। और भी कौन से अर्थ है जो आपको पढ़ने हैं, तो और भी अनेकार्थी शब्द आप पढ़ सकते हैं, तो देख सकते हैं आप, ये भी बोर्ड एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है। तरणी, तरणी मीन्स क्या होता है? नाव होता है, पृथ्वी होता है, ठीक है। तरणी मीन्स होता है बड़ी वाली तरणी है, ठीक है, बड़ी वाली तरणी मीन्स नाव होता है और पृथ्वी होती है। जलद, जलद मीन्स क्या होता है? जलद आकाश को कहा जाता है, बादल को कहा जाता है। जलद आकाश को और बादल को कहा जाता है। नीर किसको कहा जाता है? नीर पानी को कहा जाता है, तोय को कहा जाता है, ठीक है। अंबर पढ़िए, अंबर किसको कहा जाता है? अंबर वस्त्र को कहा जाता है और आकाश को कहा जाता है। आया था ना आपका अंबर, अभी हमने आपको क्वेश्चन पेपर में दिखाया। अंबर मीन्स वस्त्र होता है, आकाश होता है। विधि पढ़िए, विधि भाग्य को कहा जाता है और विधाता को कहा जाता है। नाग किसको कहा जाता है? सांप को कहा जाता है, हाथी को कहा जाता है।
अगला पढ़िए, अली है। अली मीन्स क्या होता है? अली मीन्स भौरा होता है, सखी होता है, बिच्छू होता है, ठीक है। अगला पढ़िए कर्ण। कर्ण किसको कहा जाता है? कर्ण कान को कहा जाता है और कर्ण कुंती का पुत्र भी है, ठीक है। अली मीन्स भौरा, सखी, बिच्छू, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट अनेकार्थी शब्द हैं, आप इनको अच्छी तरह से तैयार कर लेना। अगला हमारा क्वेश्चन पढ़िए, निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करके लिखें। निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द बताना है जो आंखों के सामने हो। जो आंखों के सामने हो उसको क्या कहा जाता है? नेत्र सम्मुख, प्रत्यक्ष, आंख के आगे या प्रत्येक आंख। जो आंखों के सामने हो उसको क्या कहते हैं हम? प्रत्यक्ष कहते हैं, ठीक है। अगला पढ़िए, जानने की इच्छा रखने वाला। जानने की इच्छा रखने वाले को क्या कहते हैं? जानकार कहते हैं, ज्ञानी कहते हैं, जिज्ञासु कहते हैं या फिर बुद्धिमान कहते हैं। तो जानने की इच्छा केवल जिज्ञासु व्यक्ति ही रख सकता है, वही क्या करेगा? हर चीज जानने की इच्छा रखेगा। तो और कौन से अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पूछे जाते हैं वो पढ़िए। जो ईश्वर में विश्वास रखता हो, जो ईश्वर में विश्वास रखता हो, जो पूजा पाठ करता हो, उसको हम क्या कहते हैं? आस्तिक कहते हैं। जैसे हम लोग भगवान की पूजा करते हैं ना, तो हमें क्या कहा जाएगा? आस्तिक कहा जाएगा। लेकिन जो लोग ईश्वर पे विश्वास नहीं रखते, जो ईश्वर पे विश्वास नहीं रखते, पूजा पाठ नहीं करते हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे? उन्हें हम नास्तिक कहेंगे। क्या कहेंगे उनको? उनको हम नास्तिक कहेंगे। जो विश्वास रखता है उसको आस्तिक, और जो विश्वास नहीं रखता उसको हम नास्तिक कहते हैं। अगला पढ़िए, जो पढ़ना लिखना जानता हो। जो पढ़ना लिखना जानता हो, हम लोग पढ़ी लिख तो रहे हैं ना, तो हमें क्या कहा जाएगा? साक्षर कहा जाएगा। जो पढ़ना लिखना जानते हो उन्हें क्या कहते हैं? साक्षर कहते हैं। और यहाँ पे अगर पूछ लिया जाता जो पढ़ना लिखना ना जानता हो, तो उसे हम क्या कह देंगे? उसे हम कहेंगे अनपढ़। जो पढ़ना लिखना ना जानता हो उसे हम क्या कहेंगे? अनपढ़। और जो पढ़ना लिखना जानता हो उसे हम साक्षर कहेंगे। अगला पढ़िए, पिता की हत्या, हत्या करने वाला। पिता की हत्या करने वाला क्या कहा जाएगा? पितृहंता कहा जाएगा। पिता की हत्या करने वाला यानी कि पितृहंता। अगला पढ़िए, अंडे से उत्पन्न होने वाला। अंडे से जो उत्पन्न होता है उसे हम क्या कहते हैं? अंडज कहते हैं। जो अंडे से उत्पन्न होता है उसे हम अंडज कहते हैं। और जिसके शत्रु का जन्म ही ना हुआ हो, जिसके शत्रु का जन्म ना हुआ हो वो क्या होगा? अजात शत्रु होगा। जिसके शत्रु का जन्म ही ना हुआ हो उसे हम क्या कहेंगे? अजात शत्रु कहेंगे। अगला है, जिसकी उपमा ना दी जा सके। जिसकी उपमा ही ना दी जा सके वो क्या होगा? अनुपम होगा। जैसे हमारे श्याम सुंदर हैं, उनकी उपमा किसी से दी ही नहीं जा सकती, वो क्या है? अनुपम है, अनूठे हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया? जिसकी उपमा ना दी जा सके उसे हम अनुपम कहते हैं। तो ये थे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द जो कि काफ़ी ज़्यादा बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, सारे तैयार कर लेना। अगला हमारा क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आता है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। किन्हीं दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखना है तो वाक्य पढ़िए, तुम तो कुर्सी पर बैठे हो, तुम तो नहीं, तुम तो कुर्सी पर बैठे हैं, तुम तो कुर्सी पर बैठे हैं, इसका शुद्ध हो जाएगा तुम तो कुर्सी पर बैठे हैं ना, तो यहाँ पे हो जाएगा हो, तुम तो कुर्सी पर बैठे हो, अगला पढ़िए, इस सरोवर में अनेकों कमल खिले हैं। तो इस सरोवर में अनेकों कमल खिले हैं, तो ये जो अनेक है ये क्या है, अपने में ही बहुवचन है। तो हो क्या जाएगा इसका शुद्ध वाक्य, इस सरोवर में अनेक कमल खिले हुए हैं। ठीक है, खिले हैं या खिले हुए हैं। सम्मेलन में कवित्री ने भाग लिया। ठीक, सम्मेलन में कवित्री ने भाग लिया, तो कवित्री ने, कवित्री ने सम्मेलन में भाग लिया। कवित्री तो भाग ले रही है, सम्मेलन में तो कवित्री भाग लेगी नहीं, कवित्री ने सम्मेलन में भाग लिया। अगला पढ़िए, कृपया अनुमोदन करने की कृपा करें। तो इसको कैसे शुद्ध करेंगे, कृपया अनुमोदन की कृपा करें, करने की कोई आवश्यकता नहीं, कृपा तो वो करनी ही है। कृपया पहले ही कृपया प्लीज लग गया है, प्लीज पहले लग गया है ना, तो हमें करने की करवाने की कोई ज़रूरत नहीं। कृपया अनुमोदन की कृपा करें, इस तरह से वाक्यों को शुद्ध करके लिखा जाता है। और भी काफ़ी सारे वाक्यों में त्रुटि मार्जन होता है, तो कैसे आप लिख पाएंगे, परमात्मा के अनेकों नाम है, परमात्मा के अनेकों नाम है, तो अनेकों क्या है, अनेक तो पहले से ही एक आपका बहुवचन है, ठीक है, तो अनेकों लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपको लिखना होगा परमात्मा के अनेक नाम है, परमात्मा के अनेक नाम है। अगला पढ़िए, मेरे को विद्यालय जाना है, मेरे को विद्यालय जाना है, कैसे लिखेंगे आप, मुझे विद्यालय जाना है, मुझे विद्यालय जाना है, तो ये शुद्ध हो जाएगा। अगला पढ़िए, सज्जन पुरुष सबका भला चाहते हैं, सज्जन पुरुष सबका भला चाहते हैं। सज्जन तो है ही है, सज्जन अगर कहा जाएगा तो सज्जन में खुद ही एक व्यक्ति का नाम हो जाता है, ठीक है, तो सज्जन तो खुद ही एक व्यक्ति है, तो इसके लिए पुरुष लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो सज्जन सबका भला चाहते हैं, सज्जन लोग सबका भला चाहते हैं। अगला पढ़िए, कृपया मेरे घर पधारिए, कृपया करके मेरे घर पधारिए, कृपया करके मेरे घर पधारिए, तो कृपया में इसमें फिर भी प्लीजेंट वर्ड लगा है, ठीक है, तो प्लीजेंट वर्ड में हम करके या करने की कोई आवश्यकता नहीं होती है, इसको हम डायरेक्ट लिख देंगे कृपया मेरे घर पधारिए, कृपया मेरे घर पधारिए, ठीक है। तो इस प्रकार से वाक्यों में त्रुटि मार्जन सही की जाती है। अगला क्वेश्चन हमारा है बारहवां, पढ़िए, वीर रस अथवा हास्य रस का स्थायी भाव देते हुए उदाहरण सहित परिभाषा लिखनी है, ठीक है। तो अगर जो ये दोनों रस है, वीर रस और हास्य रस, पहले तो इसका स्थायी भाव बताना है, फिर इसकी परिभाषा लिखनी है, फिर उदाहरण और स्पष्टीकरण, ठीक है। तो ये सब हमने करना हुआ सिखाया हुआ है। हम आपको केवल दो लाइनों में बताते हैं। वीर रस का स्थायी भाव उत्साह होता है और हास्य रस का स्थायी भाव हास होता है, ठीक है। जहाँ पे वीरता की बात की जाए तो वहाँ पे वीर रस होता है। जैसे बुंदेले हर बोलो के मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। तो यहाँ पे झांसी वाली रानी के वीरता और शौर्य साहस की बात की गई है, अतः वीर रस। हास्य रस जिसमें हंसी आ जाए, जिस शब्दों को पढ़ने में, पंक्ति को पढ़ने पे हंसी आ जाए, जैसे शीश पर गंगा हंसे भुजन भुजंगा हंसे, हास के दंगा भयो नंगा के विवाह में। शंकर जी के ऐसे नग्न रूप को देख कर उनके जो सिर पर जटाओं में गंगा जी है वो भी हंसती हैं, जो उनके भूत पिशाच है वो भी उनको देख के हंसते हैं, गले पे जो सांप की माला उन्होंने पहनी वो सर्प भी उन पे हंसता है। जहाँ से वो बारात लेके जा रहे हैं, जो लोग उनको देखते हैं सभी उसको इनको हंस के लोट पोट हो रहे हैं। अतः यहाँ पे क्या है, हास्य रस है। अगला पढ़िए, श्लेष अलंकार अथवा उत्प्रेक्षा अलंकार का लक्षण एवं उदाहरण दीजिए। श्लेष अलंकार में क्या होता है, एक ही शब्द आता है और उसके अर्थ हर चीज के लिए अलग अलग होते हैं, वहाँ पे श्लेष अलंकार। जैसे चरण धरत चिंता करत चितवत चारि ओर, सुबरन को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। तो कवि के लिए सुबरन सुंदर अक्षर है, व्यभिचारी के लिए सुंदर स्त्री है, चोर के लिए स्वर्ण है। उत्प्रेक्षा अलंकार में क्या होता है, उत्प्रेक्षा अलंकार में साफ साफ तुलना दर्शाई जाती, उपमेय से उपमान की तुलना दर्शाई जाती। जैसे सोहत ओढ़े पीठ पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतप परयो प्रभात। यहाँ पे श्याम सुंदर के पीताम्बर की तुलना नीलमणि पर्वत पर पड़ने वाले सूरज के प्रकाश से की गई है। अगला पढ़िए, दोहा अथवा सोरठा छंद की मात्रा सहित लक्षण लिखिए, ठीक है। तो दोहे में क्या होती है, पहले तीसरे चरण में तेरह तेरह और दूसरे चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, वहाँ पे दोहा छंद होता है। जिसको हनुमान चालीसा आती होगी तो उसका लास्ट वाला दोहा लिख दीजिए, पवन तनय संकट हरन मंगल मूर्ति रूप, राम लखन सीता सहित हृदय बसो सुरभूप। ज़्यादातर लोगों को हनुमान चालीसा आती है तो इसमें ज़्यादा दिमाग पच्ची नहीं करना है, सीधे हनुमान चालीसा का दोहा लिख देना है। अगर सोरठा की बात की जाती है तो जिन लोगों को सोरठा का उदाहरण ना याद हो वो क्या करना, मात्रा बैलेंस करना सीख लेना। जैसे कि इसमें क्या होता है, इसमें पहले तीसरे में ग्यारह ग्यारह, दूसरे चौथे में तेरह तेरह, ठीक है। तो आप क्या करना, पहले दोहा लिख लेना, ये पवन तनय संकट हरण वाला चार पद का होता है, ठीक है, एक दो तीन चार पद का होता है, तो मात्रा लगा लेना। इसमें जैसे तेरह हो गई, ग्यारह हो गई, इसमें तेरह होती है दोहे में, इसमें ग्यारह होती है, ठीक है। तो आप क्या करना, सोरठे में होती है, सोरठे में क्या होता है, पहले तीसरे में, पहले और तीसरे में, पहले और तीसरे में ग्यारह ग्यारह होती है, होती है ना। तो आप क्या करना, पहले और तीसरे में ग्यारहवा वाला रख देना और दूसरे चौथे में ये वाला, तो बन जाएगा सोरठा। इस टाइप से आपको बना के कर लेना। जिनको सोरठे का उदाहरण ना याद हो, आता है तो बहुत ही अच्छी बात है। अगला पढ़िए क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा आता है, बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधक को आवेदन पत्र और प्रार्थना पत्र लिखे, ठीक है। बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधन को हमें आवेदन पत्र लिखना है। कैसे लिखना है, हमने एक एक चीज़ आपको सिखाई हुई है। बैंक प्रबंधक को आवेदन पत्र कैसे लिखते हैं, खाता खुलवाने के लिए कैसे लिखते हैं, सब कुछ सिखाया है, वीडियो पड़ा हुआ है, अभी रिसेंटली हमने अपलोड किया है, आप वहां से चेक कर सकते हैं। छः नंबर का पूछा जाता है। अथवा में भी एक आया है, शहर में फैली संक्रामक बीमारी की तरफ जिला अधिकारी का ध्यान आकर्षित करते हुए आवेदन पत्र लिखना है, ये भी हमने करवाया हुआ है, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके वीडियो चेक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन पढ़िए, चौदह नंबर, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर अपनी भाषा शैली में निबंध लिखिए। नौ नंबर का सबसे ज़्यादा नंबर का यही आता है, पढ़िए। देश में बेरोजगारी की समस्या, आतंकवाद की समस्या और समाधान और वृक्षारोपण का महत्व, इन दोनों निबंधों को हमने करवाया हुआ है। देश में बेरोजगारी की समस्या पर निबंध करवाया हुआ है, आतंकवाद समस्या और समाधान का भी निबंध हमने करवाया हुआ है। आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके ये दोनों निबंध अच्छे तरह से तैयार कर सकते हैं।
तो ये थे आपके व्याकरण के टोटल 50 नंबर, ठीक है। अगर आप इस तरह से तैयारी करते हैं तो व्याकरण में आप 50 नंबर आसानी से ला पाएंगे। तो वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। Thank you for watching this video.